सर्वेभ्यो नमो नमः। आपके अपने YouTube channel studysirji में मैं आप सभी का स्वागत करता हूं। आज हम इस वीडियो के माध्यम से NCERT की कक्षा सातवीं की संस्कृत पुस्तक रुचिरा के छठे पाठ सदाचार के अभ्यास कार्य को करेंगे। वीडियो शुरू करने से पहले आप लोगों से अनुरोध है, यदि आप हमारे चैनल पर नए हैं अथवा अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कृपया हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकॉन भी दबा लें ताकि आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक पहुंचता रहे। इस पाठ से संबंधित दो वीडियो पहले ही बनाई जा चुकी हैं। यदि आपने उन वीडियो को नहीं देखा तो उन वीडियो को ज़रूर देखें ताकि आपको पाठ समझ में आ जाए और अभ्यास कार्य करने में किसी भी प्रकार की दिक्कत ना हो। उन दोनों वीडियो का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा। तो आइए शुरू करते हैं आज की इस वीडियो में सदाचार पाठ के अभ्यास कार्य को। प्रश्न नंबर एक यहाँ पर नहीं दिया गया है क्योंकि उसमें कहा गया था कि सभी श्लोकों को गाकर पढ़ना है और पाठ पढ़ते समय हमने सभी श्लोकों को गा करके पढ़ा है, इसलिए यहाँ पर प्रश्न नंबर एक नहीं दिया गया है। आइए शुरू करते हैं प्रश्न नंबर दो। उपयुक्त कथनानां समक्षम आम, अनुपयुक्त कथनानां समक्षम ना इति लिखत। उपयुक्त अर्थात जो बातें सही हैं उनके सामने हमें आम लिखना है और जो बातें गलत हैं उनके सामने हमें ना लिखना है। तो आइए वाक्यों को देखते हैं। का नंबर में प्रातः काले ईश्वरम स्मरेत, सुबह ईश्वर का स्मरण करना चाहिए। तो ये बात सही कही गई है, इसलिए इसके सामने आम लिखेंगे। खा नंबर में अनृतम ब्रूयात, झूठ बोलना चाहिए। तो ये बात गलत है, इसलिए इसके सामने ना लिखेंगे। ग नंबर में मनसा श्रेष्ठ जन्म सेवेतो, मन से श्रेष्ठ लोगों की सेवा करनी चाहिए। तो ये बात सही है, इसलिए इसके सामने हम लिखेंगे आम। घा नंबर में मित्रेण कलहम कृत्वा जनः सुखी भवति, मित्र से झगड़ा करके लोग सुखी होते हैं। तो यह बात गलत है, इसलिए इसके सामने हम लिखेंगे ना।
अंगा नंबर, स्वः कार्यम अद्य कुर्वीतो, कल के काम को हमें आज ही कर लेना चाहिए। तो ये बात भी सही है, इसलिए इसके सामने हम लिखेंगे आम। आइए प्रश्न संख्या तीन देखते हैं। प्रश्न संख्या तीन में कहा गया है एक पदेन उत्तरतु। नीचे कुछ प्रश्न दिए गए हैं जिनका उत्तर हमें एक पद में लिखना है। आइए एक एक करके सारे प्रश्नों को देखते हैं। सबसे पहले प्रश्न नंबर का, जिसमें कहा गया है कह ना प्रतीक्षते, कौन प्रतीक्षा नहीं करता है? तो इसका उत्तर होगा मृत्यु, मृत्यु प्रतीक्षा नहीं करती है। खा नंबर में सत्यता कदा व्यवहारे स्यात्, व्यवहार में सच्चाई कब होनी चाहिए? तो इसका उत्तर होगा सर्वदा, अर्थात हमेशा ही व्यवहार में सच्चाई होनी चाहिए। आइए गा नंबर देखें, किम ब्रूयात, क्या बोलना चाहिए? तो इसका उत्तर होगा सत्यम प्रियम, अर्थात सत्यम ब्रूयात प्रियम ब्रूयात, सत्य बोलना चाहिए और प्रिय बोलना चाहिए। घा नंबर देखते हैं, केन सह कलहम कृत्वा नरः सुखी न भवेत्, किसके साथ झगड़ा करके मनुष्य सुखी नहीं होता है? तो इसका उत्तर होगा मित्रेण, अर्थात मित्र के साथ झगड़ा कर कर मनुष्य सुखी नहीं होता है। आखिरी प्रश्न, कः महारिपुः अस्माकं शरीरे तिष्ठति, कौन सबसे बड़ा शत्रु हमारे शरीर में बैठता है या निवास करता है? तो इसका उत्तर होगा आलस्यम, अर्थात आलस्य रूपी महान शत्रु हमारे शरीर में रहता है। आइए अगले प्रश्न को करते हैं। प्रश्न संख्या चार, इसमें कहा गया है रेखांकित पदानि आधृत्य प्रश्न निर्माणम कुरुत। जिन शब्दों में रेखांकित किया गया है उन शब्दों में हमें प्रश्न निर्माण करना है। तो आइए का नंबर देखें, मृत्यु ना प्रतीक्षति, मृत्यु प्रतीक्षा नहीं करती है। तो अगर हम हिंदी में इसका प्रश्न निर्माण करें तो होगा कौन प्रतीक्षा नहीं करता है। तो कौन की संस्कृत क्या होती है? कह। तो हमारा जो प्रश्न निर्माण बनेगा कह ना प्रतीक्षते।
ख नंबर, कलहम कृत्वा नरः दुखी भवति। झगड़ा करके मनुष्य दुखी होता है। इसका हिंदी में प्रश्न निर्माण, क्या करके मनुष्य दुखी होता है? तो क्या की संस्कृत किम। तो इसका जो प्रश्न निर्माण होगा, किम कृत्वा नरः दुखी भवति। गा नंबर, पितरम कर्मणा सेवेतो। पिता की कर्म से सेवा करनी चाहिए। तो हिंदी में इसका प्रश्न निर्माण होगा, किसकी कर्म से सेवा करनी चाहिए? तो किसकी संस्कृत, किसकी के लिए जो संस्कृत शब्द प्रयोग होगा, कम। तो इसका जो प्रश्न निर्माण बनेगा, कम कर्मणा सेवेतो। घा नंबर, व्यवहारे मृदुता श्रेयसी। व्यवहार में मधुरता अच्छी होती है। तो इसका जो हिंदी में हम प्रश्न निर्माण करेंगे, व्यवहार में क्या अच्छी होती है? तो क्या की संस्कृत क्या होगी, का, स्त्रीलिंग में। तो इसका जो प्रश्न निर्माण बनेगा, व्यवहारे का श्रेयसी। और आखिरी प्रश्न निर्माण, सर्वदा व्यवहारे ऋजुता विधेया। हमेशा व्यवहार में सरलता होनी चाहिए। तो जो हिंदी में इसका हम प्रश्न निर्माण बनाएंगे, कब व्यवहार में सरलता होनी चाहिए? तो कब की संस्कृत होगी, कदा। तो इस प्रकार हमारा प्रश्न निर्माण बनेगा, कदा व्यवहारे ऋजुता विधेया। आइए अगले प्रश्नों को करते हैं। प्रश्न नंबर पाँच, जिसमें कहा गया है, प्रश्न मध्ये त्रीणि क्रियापदानि सन्ति, तानि प्रयुज्य सार्थक वाक्यानि रचयतु। ये आप यहाँ पर चित्र में देख सकते हैं, बीच में तीन क्रियापद दिए गए हैं। ब्रूयात बोलना चाहिए, सेवेत सेवा करनी चाहिए, स्यात होना चाहिए। इसके अतिरिक्त बाकी जो चक्र में ये वाक्य दिए गए हैं, इन वाक्यों में हमें सही से क्रियापदों का चयन करना है। आइए देखते हैं। मनसा मातरम पितरम चा सेवेतो। मन से माता पिता की सेवा करनी चाहिए। सत्यम प्रियम चा ब्रूयात। सत्य और प्रिय बोलना चाहिए। वाचा गुरुम सेवेतो। वाणी से गुरु की सेवा करनी चाहिए।
सत्यम अप्रियम च न ब्रूयात्। ऐसा सत्य जो अप्रिय हो उसे नहीं बोलना चाहिए। व्यवहारे कदाचन कौटिल्यम न स्यात्। व्यवहार में कभी भी कुटिलता नहीं होना चाहिए। श्रेष्ठ जनम कर्मणा सेवेत। श्रेष्ठ जनों की कर्म से सेवा करनी चाहिए। व्यवहारे सर्वदा औदार्यम स्यात्। व्यवहार में हमेशा उदारता होनी चाहिए। अनृतम प्रियम च न ब्रूयात्। अनृतम अर्थात असत्य प्रिय नहीं बोलना चाहिए। आइए वाक्य भी देख लेते हैं। अभी हमने चित्र के माध्यम से जिन वाक्यों को बनाया है आप यहाँ पर उन्हें देख सकते हैं। आइए अगले प्रश्न को करते हैं। प्रश्न संख्या छः, जिसमें कहा गया है मंजूषातः अव्यय पदानि चित्वा रिक्त स्थानानि पूरयतु। मंजूषा में कुछ अव्यय पद दिए गए हैं, इनको चुनकर रिक्त स्थान की पूर्ति करना है। आइए, भक्तः ईश्वरम स्मरेत, तो इसमें जो अव्यय पद का हम प्रयोग करेंगे सदा। भक्तः सदा ईश्वरम स्मरति। असत्यम न वक्तव्यम, झूठ नहीं बोलना चाहिए। प्रियम तथा सत्यम वदेत, प्रिय तथा सत्य बोलना चाहिए। लता मेधा च विद्यालयं गच्छतः, लता और मेधा विद्यालय जाती हैं। अपि कुशली भवान, आप भी कुशल हों। महात्मा गांधी कदाचन अहिंसा न अत्यजत, महात्मा गांधी ने कभी भी अहिंसा का त्याग नहीं किया है। आइए अगले प्रश्न को करते हैं। अगले प्रश्न में एक चित्र दिया गया है और जिसमें कहा गया है चित्रम दृष्ट्वा मंजूषातः पदानि च प्रयुज्य वाक्यानि रचयतु। नीचे एक मंजूषा दी गई है जिसमें कुछ शब्द दिए गए हैं, इनको चुनकर हमें वाक्य की रचना करना है। तो आइए वाक्य देख लेते हैं। शिक्षकः श्यामपट्टे प्रश्नं लिखति। शिक्षक श्यामपट में प्रश्न लिखता है। दूसरा वाक्य बनेगा, छात्राः पुस्तिकायाम् उत्तराणि लिखन्ति। छात्र पुस्तिक पुस्तिका में उत्तर लिखते हैं। अगला वाक्य बनेगा, शिक्षकः बालकः पदम लिखति। शिक्षक बालक शब्द लिखता है। अगला वाक्य, ते छात्राः श्यामपट्टं पश्यन्ति। वे सब छात्र श्यामपट्ट को देखते हैं। अगला वाक्य, तत्र एकं पुस्तकं मंचे अस्ति। वहाँ एक पुस्तक मंच में है। तो बच्चों, इस प्रकार इस पाठ के सारे प्रश्न उत्तर हमने कर लिया है। आशा करता हूँ आपको सारे उत्तर समझ में आ गए होंगे। यदि आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कृपया हमारे चैनल को अवश्य सब्सक्राइब करें। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।